कि मामला आई के रात के गोली चली थी जिए बड़ा वजी अगया तो पूझ नहीं मिला उसको तो पर रात के दस बजे की बात गोली की तो लमसम पर दुनुगा चार बजे फ्रेस होनी आई थे जिए तो उनने इदर देखा तो उनके फुट्ता और वे सामने से बगए अब व कि उनने सुच नहीं तो जिए गाँवाली भी आ गए मैं भी घर पून लगा तो मैं भी घर से आ गया वर मैंने जाके और श्राण प्ड़ी में भी फून लगाया और रिश्टर को भी पून लगाया है हमने आगे देख आंगे रहना पराया है वनखोन आदमी थे बज़ाने वो मुववान ली था इसके बाद में फिर भुट रात लोग भूंश रहे पूली तरह सी जि जि अब अब बुट तक क्यों बूश रहे मैं देखू हरका बात है तो मैं थ्रेस भी उब तो साड़े शारकवजी के लंचम जि उसके बाद में आया तो फिर लग रहे तो थ्रेस ह आप ने किसी को सूच ना दी इसकी नहीं गावारे नहीं नहीं देख ले एक पर घुनी अने लगाया हत्या का आरोग वन विभाग जता रहाएं अग्याग जानवर के हमले की शंका वन विभाग ने कराया चीतल का पोस्ट माटम उदे सिंग्याद अव शाहबाद उप्खंट कस्बाथाना तस्बे के क्शेत्र गाव टांडा अहिरान में मृत मिले नर्चीतल को ग्रामीनों केंदेखी कही या फिर वन विभाग द्वारा अग्याद जानवर के हमले से हुई मौत के नाम रफा दफा करना अब देखना है बाकी पोस्ट माटम की रिपोर्ट आपको बता दे की गाव तांडा अहिरान में मौत के शिकार हुए नर्चीतल की सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंचे कस बाथाना अधिकारी रविंद्र सिंग ने वन विभाग को दी सूचना इस दोरान मौके पर ग्रामीनों की भीर एकत्रित हो गई जिन्होंने चीतल का गोई मार शिकार करने का आरोप लगाया है उधर विभाग के अधिकारियों द्वारा चीतल को अध्याद जानवर के हमले से मृत गोशित होने की शंका जताई जा रही है चीतल के गरदन पर शिकारी जानवर के दांतों के नी शान बताए गए हैं ग्रामीन हनुमंत सिंग, कनहया यादव, सुरेश, हजरत सिंग, वनवारी, इश्वरलाल, भगवान सिंग, राकेश, पवन, रामुखंगार, सुरे इंद्रजातव ने बताया कि खेट में हिरन मृत पड़ा मिला है, ग्रामीनों ने पास के गाववालों पर हिरन को मारने का आरोप भी लगाया है, फॉरेस्टर सतीश गुर्जर ने बताया कि मृत हिरन को पोस्टम, अटम के लिए किशन गंज भेजा गया है, पोस्टमाटम क kitty बताया हिर ने जया स्टर प्रामी एः गर किशन एगवालों है, फॉरेस्टर सतीश घंदीबों